भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच वनडे सीरीज शुरू होने में 24 घंटे से भी कम वक्त रह गया है। आपको बता दें कि हाल ही में टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ऐतिहासिक टेस्ट सीरीज जीती है। 70 सालों बाद एक बड़ा कारनामा कर virat kohli महान कप्तान बने भारतीय cricket टीम के। सिर्फ भारतीय cricket टीम के ही नहीं बल्कि पूरे एशियाई देशों में सबसे महान कप्तान बने virat kohli, जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया में जाकर ऑस्ट्रेलिया को हराया। लेकिन बड़ी बात यह है कि उसके ठीक दो दिन बाद एक ऐसा विवाद खड़ा हुआ जिसने भारतीय cricket को शर्मसार कर दिया। दरअसल controversial reality show Koffee with Karan में हाल ही में kl rahul और hardik pandya ने शिरकत की थी और उन्होंने ऐसी ऐसी बात कही जो शायद हम अपनी जबान से बयां भी नहीं कर सकते। इसके बाद बीसीसीआई ने इन दोनों पर इंक्वायरी बिठाई हुई है और जब तक इंक्वायरी चलेगी तब तक इन पर क्या फैसला आएगा ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन सीरीज शुरू होने से ठीक पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में virat kohli आए और virat kohli से जब पूछा गया कि इन दोनों ने जिस तरह से ड्रेसिंग रूम के माहौल को साफ तौर पर सबके सामने लाए हैं, क्या ये वाजिब है, क्या इस तरह की चीजें वाकई में भारतीय cricket टीम के ड्रेसिंग रूम में होती हैं? विराट ने कहा कि जो उन्होंने कहा है वो उनकी अपनी पर्सनल ओपिनियन है, मेरी टीम का माहौल इस तरह का नहीं है। कहीं ना कहीं हार्दिक और राहुल पर इंक्वायरी चल रही है, जो भी फैसला आएगा वो आपको बता दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हम एक टीम की तरह आगे बढ़ना चाहते हैं, हम इस तरह की चीजों पर ध्यान नहीं देते और ना इस तरह की चीजें करते हैं। ऐसे में उन दोनों ने जो कुछ भी कहा है वो उनकी अपनी सोच होगी, क्योंकि टीम की सोच कभी इस तरह से नहीं है। विराट के कहने का मतलब साफ था कि टीम इन चीजों में उनको सपोर्ट नहीं कर रही है। विराट को अगर बैक करना होता तो वो इनको बैक कर देते, लेकिन विराट ने इनको बैक नहीं किया। उन्होंने कहा कि जो भी फैसला बीसीसीआई लेगा हमें मंजूर होगी। साफ तौर पर hardik pandya और kl rahul ने बेहद शर्मनाक बातें कही हैं शो के दौरान। इवन राहुल ने तो यह तक कह दिया कि वो शराब पीकर आए थे और उसके बाद वो मैच खेलने चले गए, उन्होंने सेंचुरी कर दी। हालांकि राहुल ने अपने आप को डिफेंड भी किया कि उनको रिग्रेट है, लेकिन जब इस तरह की बातें आप, अ, खुलेआम शो पर करते हैं तो ये वाकई में शर्मनाक है। चीयर लीडर्स को लेकर भी बेहद आपत्तिजनक बयान दिया hardik pandya ने, महिलाओं को अपमानित किया और उसके बाद ड्रेसिंग रूम के अंदर की बातों को उजागर कर दिया, जो बेहद शर्मनाक है। अब देखना होगा कि इस पर बीसीसीआई क्या एक्शन लेती है। next9 sports desk से अभिलाष पांडे की रिपोर्ट।